हेलो फ्रेंड्स वाम वेलकम टू केया माकेट गुरुकूल सो आज फर्स्ट आप में है 2023 तो अभी कल के लिए सेकंड आफ में 2023 के लिए ऐसे कौन से स्टॉक से जिनके उपर आप फोकस कर सकते हो क्या रीजन है दोस्तों उन्हें फोकस करने के लिए तो चलिए देखते हैं फि उसको आप अब जो किजे कल के दिन और जैसे-जैसे मैं एंट्री जहां पर बताऊंगा वैसी यदि एंट्री वहां पर मिल रही है डेफिनिटली आप उन्हें ट्रेड कर सकते हो तो पहला स्टॉक है उसका एशियन पेंट्स का अब इसका रिजन पहले समझेंगे हम लोग क अब तो यहां से रिवोसल माकेट को मिला माकेट फिर से नीचे आ चुका था अब तीसरी बार फिर से यह लेवल पर माकेट आ चुका है तो तीसरी बार यह level पर market आया है और market में जो strength हम देखेंगे इसके अंदर तो जो strength है वो strength भी कफी positive direction में strength market में इसके अंदर दिखाई दे रहा है फिलाल एक जो direction है upside वाल वो upside वाल direction इसमें अच्छा कासा दिखाई दे रहा है तो definitely यह charge action print को आप कल के लिए focus कर सकते हो अब इसमें entry लेना कैसे है चलिए वो entry को भी देख लेते हैं अब मैं shift हो जाता हूँ five minute के time frame में जब यह level मतलब यह जो level है around मैं level की बात करूँ आपको तो एक second okay so 2920 तो 2920 के उपर एक अधी अच्छी WRC candle बुलिश WRC candle यदि यह level के उपर closing दे दे अच्छा कासा close दे दे definitely यह stock को आप buy करके चल सकते है intraday के लिए पहला intraday का target इसमें जो होगा 2975 का target intraday में यह अच्यू कर सकता है यहाँ अभी SL कैसे लगाना है देखिए SL कैसे लगाना है this is also important कोई भी चीज जब break होती है जैसे यहाँ पर यह सपोज अच्छा यहाँ से breakout डे रहा है अच्छी candle यहाँ पर बन रहे है तो यह जो swing होता है आपका 5 minute में आप initially इसे देख सकते हो यह swing रहेगा आपका stop loss या इसके नीचे closing in 5 minute basis आप उसमें अपना stop loss रख सकते हो मैं target भी आपको दिखा देता हूँ target भी जो 2975 का target इसके अंदर अभी देखने को मिल रहा है जो first target मैंने बोला है action paint के अंदर वो target भी मैं daily time frame के अंदर आपको दिखा देता हूँ कि कैसे निकाला है देखिए यहाँ पे यह जो candle था यह candle नहीं अच्छा breakdown किया था तो इसी candle का high will be the first target उसके बाद 3000 का level will be the next target बड़ा पहले target के लिए at least इसमें 5 minute time frame से आप यहाँ पे entry ले सकते हो और opportunity के साथ entry लेने वाले हम लोग हम लोग entry ऐसे randomly कहीं पे भी entry बिल्कुल नहीं लेने वाले है दूसरा stock निकल के आ रहा है तो यह है बजाज फिंसव का stock तो बजाज फिंसव में क्या करना है कैसे करना है यह भी चीज़े यहाँ पे हम लोग अभी discuss कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो बजाज फिंसव इसके अंदर बनाया हुआ था market ने यह congestion zone में पहले आप यदि देखोगे तो market ने एक बार यह support लिया था फिर market उपर गया नया high मतलब नया resistance लेवल उसने बनाया था और यह level break जब हुआ था तो break होने के बाद market के अंदर जो fall दिखाई दिया था काफी बढ़िया fall market ने एक downside वाला move उसने दिया था अभी जो strength बनके आ रिये बजाज फिंसाओ के अंदर जो strength है वो positive strength है अब बजाज फिंसाओ यदि 1375 के उपर अच्छी WRC बनायेगा 5 minute के अंदर definitely इसके अंदर आप buy side वाला trade ले सकते हो एक यदि candle अच्छी जो bully WRC candle है वो candle यदि 1375 के उपर closing दे पहला target आप 1400 के level का दूसरा target 1430 रुपए के level का आप इसके अंदर रख सकते हो और इसमें आपका stop loss क्या आएगा क्योंकि stop loss is very mandatory trading करते समय हमें एक चीज़ का अच्छा का साथ मतलब ध्यान रखना है कि stop loss हमने properly entry लेने से पहले decide करना है तो यह जो swing रहेगा यह swing आपका stop loss र होगा उसके लिए definitely यहाँ यह जो भी trades रहेंगे five minute time frame में हम लोग trade लेंगे तो इसके अंदर stop loss कम ही आपका रहने वाला है और 14 होग तक के target इसमें आपको मिल सकते हैं अब जो तीसरा stock निकालके रखा है बाटा इंडिया का बाटा इंडिया को भी हम लोग यहाँ पे देख में यहाँ पे एक consolidation कर रहा है daily time frame के अंदर तू कल यदि बाटा इंडिया यह congestion एक अच्छा अपमू किया उसने ओके अच्छा अपमू करने के बाद अभी यह congestion level में है तो यह यदि यह congestion level से बाहर निकलता है कल पाच मिनिट के अच्छी bullish डवल्यो आसी candle इसके उपर closing देती आप उसको buy के लिए सोच सकते हो आपको जो trade लेना है 1490 के उपर closing मिली अच्छी डवल्यो आसी candle के साथ definitely आप बाटा इंडिया के अंदर कल अपना trade initiate कर सकते हो तो और एक जो stock है doctor ready उसको हम लोग अभी discuss कर लेते हैं ओके दोस्तो तो अभी जो doctor ready है doctor ready के अंदर आप यदि देखोगे तो 4300 का ये जो उसका level था ये level से उसने अच्छा कासा upward direction में strength दिखाया है अच्छा strength दिखाने के बाद इसने एक मतलब higher low बनाया है उसके बाद फिर से वो 4950 का जो level है वो level के इर्गीर्द अभी दिखाई दे रहा है तो doctor ready के अंदर कल ये दी कोई भी 5 minute की candle अच्छी तरीके से 4950 के उपर close करेगी आपका पहला target रहेगा 500010 के level का दूसरा target रहेगा आपका 500080 के level का 5080 का आपका दूसरा target इसके अंदर रहेगा और stop loss logic same रहेगा जो मैंने बाटा इंडिया Asian paint बजात फिंसों में बत आला है वो भी देख लेते हैं हिंद बेटरों दोस्तों अभी अपने काफी crucial level के उपर trade कर रहेगा आप यदि देखो के one time two time three time तीनों टाइम ये level से अच्छा कासा डाउन मूस के अंदर देखने को मिला है अभी अभी यदि वो ये level को break करेगा ओके अल्द लेवल इस अरा आला टागेट आपका 261 के level पे वहाँ पे रहेगा और सेम लॉजिक स्टॉप लॉस का उसमें रहेगा तो दोस्तों पाचों स्टॉक को निकाल के रखो पाचों स्टॉक में जब entry बने जो desired level मैंने draw करके बताईए जो exact level आपको बताईए वो level के उपरे दिए अच्छी bullish candle र आपको कुछ न कुछ insightful learning मिली हो और ऐसी learning videos अभी आप देखते रहोगे और सीखते रहोगे और market से consistently earn करते रहोगे so thank you very much for watching this video thank you